नमस्कार दोस्तों, राजस्तान पुलिस भरती का इंतजार करने वाले विद्यार्टियों के लिए आज का बहुत बड़ा अपडेट है स्वेंव मुख्य मंत्री अशोक जी गेलोट ने ये कल गोशना की है कि 706 पद SIK और 8600 पद कॉंस्टेबल के पदों पर भरती प्रकिरिया आरम की जाए तो आपको पूरे प्रूफ के साथ आपको जानकारी देंगे तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि कल पुलिस मुख्याले में मीटिंग हुई और उसी मीटिंग में मुख्यमंतरी अशोग जी गेलोग ने ये निर्ने दिया कि बरती प्रकिरिया को आरम किया जाए पूरे प्रूफ के साथ आपको जानकारी दी जाएगी कहां पर कितने पदों पर ये भरती होने वाली है तो ये कुछ पिक्स आप देख सकते हैं पुलिस मुख्याले में कल जो मीटिंग हुई उसी के ये पिक्स है यहाँ देखिए मुख्यमंतरी अशोग गेलोग जी ने कई आदेश यहाँ पर कल जारी किये है ये देख सकते हैं मीटिंग के कुछ द्रश्य आपके सामने है अब हम बात करते हैं कि अशोग गेलो जी ने कहां पर ये गोशना की है, पुरी जानकारी आपको दी जाएगी यह आप देख सकते हैं, मुक्यमंत्री अशोग गेलो जी का ये ट्विटर अकाउंट है और उन्होंने कल ट्विट करके ये जानकारी दी है, सबसे पहले डेट और समय आप देख लीजे, कब का ये ट्विट है और इसमें पदो से समन्दित सारी जानकारी दी गई है कि कितने पदो पर ये भरती आने वाली है यहाँ पर आप देख लीजे सबसे पहले मैं डेट आपको दिखाना चाहूँगा कि यह ट्विट कप का है 11 जून का यह ट्विट है लगबग 11 बज़ कर 9 मिनट पर यह ट्विट किया था अब इस ट्विट में क्या जानकारी दी गई है पुलीस मुख्याले में पुलीस विबाग की उच इस तरही है समिक्षा बेटक में कहा की रिक्त पदों को भरने के लिए 8600 कॉंस्टेबल वश 706 SI यानि की सब इंस्पेक्टर उपनी रिक्षा की बरती प्रकेरिया आरम की जाए और मैं आपको बताना चाहूँँँगा इससे पहले भी पुलीस विकेंसी को लेकर कहीं बार न्यूस भी आई है और समय समय पर जहाँ जहां से मुझे न्यूस मिली है मैंने आपको अपडेट किया है बाकि इससे पहले की मैं बाद बताना चाहूँँगा इससे पहले लगबग 13,000 पदों पर ये वेकंसी आने की चर्चा थी कि 12,000 या 13,000 जिसमें 11,000 पुलिस कॉंस्रिबल के पद थे और 1000 SI के पद थे लेकिन दुबारा रिव्यू किया गया होगा अब जो कॉंस्रिबल की जो वेकंसी आएगी वो आएगी 8,600 पदों पर और SI की आएगी 706 पदों पर SI की भरती आने वाली है खुद मुखे मंतरी जी ने ट्विट करके ये जानकारी दी है ट्विट सब कुछ आपके सामने है तो मैं आप सबी से यही कहना चाऊँगा जल्द ही अब इस पर बरती प्रक्रिया को आरम किया जाएगा जो भी विद्धिहारती SI और कॉंस्रेबल की तैयारी करना चाहते हैं वो अब इसे थोड़ा-थोड़ा अपना समय तैयारी में देना स्टार्ट करते हैं ताकि जब तक वेकेंसी आए तब तक आपकी स्वोलीट सेयारी हो और इससे पहले भी कॉंस्रेबल की वेकेंसी आई थी साइंस का पेपर काफी टप आया था तो जिन विद्धिहारतीयों का इससे पहले चैन नहीं हुआ है उनके पास एक बार फिर से मौका है और आप सभी को मैं बताना चाऊंगा कॉंग्रेस की सरकार राजस्तान की सता में फिर से लोटी है और अभी लोग सबा चुनाओं की इस्तिति आपको पता है कि राजस्तान में कॉंग्रेस की एक भी सीट नहीं है पचीस जीरो जो रिजल्ट रहा है उसके अकॉर्डिंग देखते हुए आप कॉंग्रेस को राजस्तान में कारी करने होगे समय पर भृतियां करनी होगी सब कुछ करना होगा वरना जनता आप समझ रहे हैं मैं क्या कहना चारा हूँ काम नहीं करेगी तो आगे आने वाले समय में कॉंग्रेस की सरकार बनने की बिलकुल भी संभावना नहीं है लोग सबा परिणाम को देखते हुए अब आगे देख लीजी ट्विड भी कर दिया है सब कुछ तयार है जल्द ही वर्ती का विज्यापन भी जारी होगा सब काम होगा तो आप अपनी जो भी विध्यारती अभी सब्सक्राइब करना चाते हैं वह अभी से स्टार्ट कर सकते हैं क्योंकि सलेक्शन होनी का होता है जो वेकेंसी आने से पहले तैयारी शुरू कर देते हैं फिर जब नोटिफिकेशन आएगा तो फिर दो से तीन महीने आपको समय मिलेगा और उसमें सभी सब्जेक्ट की तै जो आप अपनी ते यारी कर सकते हैं इसी के साथ मैं आप से कहना चाहूंगा कि इसका स्लेवस क्या रहेगा एक्जाम पेटर्न क्या रहेगा उसका वीडियो भी जल्द ही बना कर चैनल पर अपलोड कर दिया जाएगा तो चैनल पर अगर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो घर बेटे लाइव क्लासेज अटेंड करना चाते हैं, राजस्तान GKM, जो भी सब्जेक्ट हैं, राजस्तान की एक्जाम में आने वाले, उन सबी की घर बेटे आप कोचिंग करना चाते हैं, तो अनकेडमी पर प्ले सब्सक्रिप्शन प्लान आप ले सकते हैं, रेफरल कोड हमारा चैनल का जो नाम है राजस्तान GK Store, इसको एपलाई करेंगे, आप तो 10% आपको डिसकाउंट मिलेगा, बाकी जानकर यह आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी, धन्यवाद,